नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Bank Nifty NSE की। दोस्तों, जिसकी एक्सपायरी ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को है। अभी आपकी स्क्रीन के सामने ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के साथ मैंने Bank Nifty का चार्ट लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही है उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि हमारा आगे का क्या व्यू है Bank Nifty में। बाइंग आनी चाहिए, सेलिंग आनी चाहिए, थोड़ा सा हमें वेट करना चाहिए किसी एक ट्रेंड को समझने के लिए उसमें एंट्री से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Bank Nifty NSE का चार्ट। दोस्तों, हमने जिस तरीके से देखा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक गैप डाउन ओपनिंग हुई थी और उसके बाद मार्केट ने थोड़ी सी रिकवरी दिखाई और ऊपर के लेवल पे ही सस्टेन करता रहा था, पर आफ्टरनून सेशन के बाद इसमें एक सेलिंग स्टार्ट हो गई जिसमें काफ़ी नीचे के लेवल्स हमने लगते हुए देखे। मार्केट में क्लोजिंग से पहले थोड़ी रिकवरी आई पर वो रिकवरी भी ख़त्म हो गई और मार्केट जो था ऑलमोस्ट अपने लोएस्ट लेवल के पास क्लोज हुआ। लास्ट ट्रेडिंग प्राइस था twenty eight thousand eight hundred fifty eight। दोस्तों, हमने इस तरीके की सेलिंग देखी कि मार्केट गैप डाउन खुला और अपने आप को स्टेबल रखने की कोशिश की, पर सारा का सारा ट्रेंड जो था वो नीचे की तरफ बनता चला गया। इस तरीके का ट्रेंड हमें देखने को मिला पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे। टाइम फ्रेम बढ़ाते हैं, पंद्रह मिनट की तरफ चलते हैं, वहाँ हम देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। तो यहाँ अगर हम देखेंगे मार्केट में एक स्ट्रेंथ बननी शुरू हुई थी, ऊपर तक चलता रहा था मार्केट, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के लेवल को ब्रेक किया। उसके बाद ये हमने देखा गैप डाउन ओपनिंग और मार्केट बिल्कुल अपने लोएस्ट पॉइंट पे, डे का जो लोएस्ट पॉइंट था वहाँ पर आके क्लोज हो गया। आइए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ हम देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ से मार्केट में एक स्ट्रेंथ बननी शुरू हुई और जो स्ट्रेंथ यहाँ तक कंटिन्यू थी, कहीं कोई रुकावट नहीं, कोई ब्रेक नहीं, कोई बैरियर नहीं, मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ता रहा। ये कुछ कंसोलिडेशन फेज था जिसमें मार्केट ने फिर से एक अपनी बाइंग कंटिन्यू रखी और उसके बाद आज जो मार्केट ओपन हुआ इस तरीके से एक डाउन साइड व्यू लेके, करेक्शन फेज लेके हमने देखा कि यहाँ से लेके यहाँ तक एक इसमें एक अप ट्रेंड बना रहा और ये फिर ये एक थोड़ा सा मार्केट अपने आप को करेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। इससे पहले ये करेक्शन यहाँ पर आई थी, ठीक है। तो हम समझ सकते हैं कि ट्वेंटी फोर थाउजेंड से ट्वेंटी नाइन थाउजेंड के लेवल में एक इस पॉइंट पे छोटी सी करेक्शन आई है और एक अभी बिल्कुल जो ये हमें ये करेक्शन जो दिख रही है। इसके अलावा पूरे फेज़ में कहीं पर भी कोई करेक्शन हमें नज़र नहीं आई। देखिए, जब कोई ट्रेंड चल रहा होता है तो उसे कंप्लीट होने के बाद हमें ये रियलाइज़ होता है कि हमने क्या चीज़ मिस कर दी। तो आ, मेरा ये मानना है कि जितने भी पोजिशनल ट्रेडर्स हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करते हैं as compare to what intraday traders earn. तो इसलिए मैं मेरा जो थोड़ा सा एक स्ट्रेटेजिकल वे है वो पोजिशनल वे में ज़्यादा सही रहता है कि अगर आप थोड़ा सा पोजीशंस को होल्ड करके किसी ट्रेड में एंटर करते हैं तो वो आपके लिए एक ज़्यादा अच्छा व्यू बन सकता है। उसका एक रीज़न और है, पोजिशनल वे में आप इंट्राडे के जो आ, मतलब मार्केट मूवमेंट्स होती हैं उससे आप बचे रहते हो और आप एक ट्रेंड को सपोर्ट करते हो। यहाँ भी अगर आप देखेंगे मार्केट का ट्रेंड ऊपर था तो आपको इंट्राडे ट्रेडिंग में किसी भी चीज़ से कोई मतलब नहीं। यहाँ पर अगर आप मतलब बहुत ही छोटे ट्रेंड को कंसिडर करते हो तो आपको यहाँ पर और यहाँ पर इन दो जगह थोड़ा सा डाउट ज़रूर हुआ, पर वो फिर आप पे डिपेंड करता है कि कौन सा सही लेवल था आपके एग्जिट करने के लिए, कौन सा नहीं। उससे पहले मार्केट कंसोलिडेशन में था। कंसोलिडेशन में भी अगर आपका कुछ ऐसा व्यू है कि आप पोजिशनल डायरेक्शन लेके चलते हैं, पोजिशनल व्यू लेके चलते हैं, तो आपका कहीं स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हो रहा, कहीं कोई टारगेट हिट नहीं हो रहा, तो आप उस पोजीशन में बने हुए हैं। ठीक है, इस तरीके का एक व्यू बना रहता है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। दोस्तों यहाँ भी अगर हम देखें मार्केट में करेक्शन थी और उसके बाद से ये एक फेज़ था जो थोड़ा सा डाउट में ला सकता था। अदरवाइज़ चार घंटे के टाइम फ्रेम पे और ज़्यादा हमें एक बड़ा क्लियर कट व्यू मिल रहा है। ये ऊपर की साइड में और ये नीचे की साइड में आप अगर देखेंगे यहाँ मार्केट कंसोलिडेट तो हो रहा है पर आप अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं की। ये सिर्फ एक डाउटफुल एरिया पूरी बाइंग में ये वाला था जहाँ पर मार्केट नीचे आने के का थोड़ा रुख बना सकता था, जो हमें अभी भी नज़र आ रहा है। उसके अलावा कुछ ऐसा नहीं है कि मार्केट में कोई डाउन साइड व्यू बन रहा हो या ना बन रहा हो। तो ये चार घंटे पे एक ट्रेंड रहा है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं डेली चार्ट्स पे, वहाँ हम देखते हैं किस तरीके का व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ देखिए मार्केट एक रेंज बाउंड ट्रेड में था और उसके बाद नीचे आया और वहाँ से सीधा एक अप ट्रेंड। दोस्तों अब कोई भी टाइम पीरियड निकाल लीजिए कि उसमें एक छोट एक थोड़ा सा लंबा टाइम पीरियड कि उसमें Bank Nifty ने आपको रिटर्न दिया तो किस तरीके का दिया है, या फिर आपसे आप पोजिशनल ट्रेडर अगर रहते हैं तो आप ज़्यादा अच्छा अर्न कर सकते हैं, या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग में। इंट्राडे ट्रेडिंग ऐसा नहीं है कि मैं इंट्राडे ट्रेडिंग के अगेंस्ट हूँ, पर मैं इंट्राडे ट्रेडिंग में उस चीज़ के अगेंस्ट हूँ जो जहाँ पर आपका सेल्फ कंट्रोल कंसिडर किया जाएगा। आप मेरी बात को इस तरीके से समझिए, जैसे इंट्राडे ट्रेडर्स जो हैं वो अपने आप को रोज़ मैदान में उतारते हैं और रोज़ लड़ने लगते हैं। देखिए, आपकी कैपेबिलिटी है, आपके पास फंड्स भी हैं, आपके पास कोई एक इस तरीके से आप एक व्यू लेके आते हैं कि आज आपको कमाना ही कमाना है, पर रोज़ आपका जीतना थोड़ा सा मुश्किल होता है। या तो आप अगर इंट्राडे ट्रेडर हैं, आप में इतना सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए कि जिस दिन आपको ट्रेड नहीं मिल रहा उस दिन आप पेशेंस रखने का भी एक अपने आप को अपने अंदर एक कंट्रोल ला सकें कि आज अगर ट्रेड आपको नहीं मिल रहा, कुछ क्लियर कट कोई मेजर ब्रेकआउट लेवल नहीं नज़र आ रहा, तो आप मार्केट से बाहर बैठे रहें और वेट करें उस एंट्री के लिए जो आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे सकती है। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, अब लेवल्स को समझने की कोशिश करते हैं। चलते हैं हम एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, देखते हैं वहाँ पर, या फिर एक घंटे के टाइम फ्रेम पे पंद्रह मिनट पे चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों अब जो लेवल्स मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए एक चीज़ ज़रूर है कि मार्केट में करेक्शन थोड़ी सी अच्छी आई है। ठीक है, अब लेवल्स कौन से होंगे? लेवल्स होंगे सबसे पहले अगर मार्केट में थोड़ी सी अपसाइड आती है यहाँ इन लेवल से, एक चीज़ ज़रूर है कि आप इंट्राडे में इसे कंसोलिडेशन फेज़ में आता हुआ देख रहे होंगे। ठीक है, अब अगर मार्केट में यहाँ से थोड़ी सी बाइंग आती है तो कौन सा लेवल होगा? तो लेवल होगा ये वाला 29,500। ये प्राइस अगर ब्रेक होता है तो मार्केट में थोड़ी सी स्ट्रेंथ बन सकती है। देखिए मैं आपको <clears throat> एक चीज़ कुछ अपने Bank Nifty के वीडियोस में लगातार बता रहा हूँ कि निफ्टी में 13,100 और Bank Nifty तो ऑलरेडी अपने लास्ट जो एक इसका हाई था 32,000 के नीचे आ, का जो रेंज है, जो जोन है, ये उसमें अभी ट्रेड कर रहा है। तो Bank Nifty भी अपने रेजिस्टेंस पे है और निफ्टी अपने अपर एंड के रेजिस्टेंस पे, मतलब 13,100 को अगर ये ऊपर ब्रेक करके अगर होल्ड करता है निफ्टी, तो ही उसमें आ, आने वाले टाइम में एक तेज़ी हम और स्पीड से आती हुई देख सकते हैं। अदरवाइज़ दोनों Bank Nifty भी निफ्टी भी अपने उस रेजिस्टेंस लेवल पे है कि यहाँ से मार्केट टर्न कर सकता है, जिसके छोटे से साइन, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं पर छोटे से साइन मुझे इस तरीके से नज़र आए हैं कि पहली चीज़ S G X Nifty thirteen thousand fourteen या फिफ्टीन का कुछ हाई लगा के नीचे टर्न किया है उसने, जो हमने निफ्टी एन एस ई में देखा कि twelve thousand nine hundred sixty के अराउंड का कुछ हाई लगा था, मतलब एग्जैक्ट थर्टीन थाउजेंड थर्टीन थाउजेंड नहीं ब्रेक हुआ था, तो वहाँ से थोड़ी सी करेक्शन हमने देखी है। और सेम चीज़ Bank Nifty में जो प्राइसेस है थर्टी थाउजेंड के अराउंड, वहाँ से एक टर्न आता हुआ हमें नज़र आ रहा है।
अब अगर मैं चार्ट की बात करूँ तो जिस तरीके की आज करेक्शन आई है मार्केट में, इसमें जो डाउन साइड में जो लेवल था बिल्कुल एग्जैक्टली मार्केट ने वहीं पर अपनी क्लोजिंग दी है। मतलब उसे मैं ये कहूँगा कि उस प्राइस के जस्ट नीचे अपनी क्लोजिंग दी है। तो ये एक प्राइस था जिसे मार्केट ने क्लोज वो ब्रेक कर दिया है और उसके बाद इसका ये मतलब है कि एक करेक्शन जो है वो मार्केट में आ सकती है आने वाले टाइम में, मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में आ सकती है। तो अब किस तरीके से इसे समझा जाए, इसे समझने का एक तरीका है कि मार्केट में जो बाइंग थी वो कहीं ना कहीं अभी ख़त्म होती नज़र आ रही है। पहली चीज़ के मार्केट अपने रेजिस्टेंस पे पे था, दूसरी चीज़ के मार्केट ने यहाँ से एक टर्न लिया है नीचे की साइड में, जिसमें हमें ये लेवल देखने को मिल रहे हैं। ये इस तरीके से टर्न लिया है और उसके बाद मार्केट ने इस प्राइस को टच कर दिया। तो अब अगर आपको कोई बाइंग करनी है तो कम से कम एटलीस्ट आपको यहाँ से लगभग हज़ार पॉइंट ऊपर, मतलब twenty nine thousand nine hundred fifty के ऊपर जब तक मार्केट नहीं आता तब तक आपको बाइंग अवॉइड करनी चाहिए। देखिए मार्केट में थोड़े से सेलिंग के साइन आ गए हैं। अब यहाँ से अगर फिर से मार्केट ऊपर जाता है और twenty nine thousand nine hundred fifty break करता है तभी आप इसमें बाइंग करें, अदरवाइज़ आप बाइंग ना करें। देखिए एक चीज़ ज़रूर है कि मार्केट में twenty nine thousand five hundred का लेवल ब्रेक होता है तो थोड़ी सी स्ट्रेंथ ज़रूर आनी शुरू हो जाएगी वापस, पर मार्केट को इस हाई को ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल बना रहेगा। और इसमें दूसरी चीज़ ये है कि अगर ये करेक्शन कंटिन्यू रहती है तो इसे सपोर्ट अभी कहाँ मिलेगा। सपोर्ट में एक छोटा सा इसमें सपोर्ट लेवल है, वो है यहाँ पर twenty eight thousand four hundred के अराउंड। ये थोड़ा सा इसमें एक सपोर्ट एरिया सपोर्ट एरिया है जहाँ पर मार्केट अपने आप को थोड़ा सा प्राइसेस को होल्ड करने की कोशिश कर सकता है। इसके नीचे भी अगर मार्केट सस्टेन करने लग गया तो और ज़्यादा सेलिंग के चांसेस हैं, जिसमें नेक्स्ट मेजर ब्रेकआउट लेवल कौन सा रहेगा, वो लाइन है ये वाली। ये प्राइस है twenty seven thousand five hundred twenty. ये प्राइस भी ब्रेक होता है तो मार्केट बहुत ज़बरदस्त रिवर्सल मोड में आ जाएगा। उसके बाद ट्वेंटी सिक्स फोर हंड्रेड एक इसका लास्ट प्राइस है, जिसके बाद जिस तरीके से हमने बाइंग देखी है उसी तरीके से हम इसमें सेलिंग भी देखेंगे आगे को। वो बहुत नीचे का प्राइस है तो उसमें अभी कंसिडर नहीं करते, पर twenty seven thousand five hundred का जो लेवल है वो अभी हम ध्यान में रखेंगे। और उससे पहले बीच में मार्केट देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक की एक रेंज को मार्केट सपोर्ट कहाँ मतलब बीच में कहीं पर बनाने की कोशिश करेगा। फ़िलहाल थोड़ा सा इसने सेलिंग जोन में एंटर करने की कोशिश करी है। कल का दिन हम देखते हैं कि कल का दिन कैसा रहता है। अगर इस प्राइस के नीचे मार्केट रहता है तो ये जो हाई लगाया है अभी तक का, इसने जो रिसेंट हाई लगाया है, इस हाई को वापस ब्रेक करना मार्केट के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा और मार्केट एक वाइड रेंज में कंसोलिडेट होता हुआ अपने आप को आगे बढ़ाएगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं एक बार लेवल द्वारा रिपीट कर देता हूँ। सबसे ऊपर 29950, इसी के ऊपर बाइंग करें। अब अगर आपको बाइंग करनी है, नेक्स्ट 29500, ये प्राइस अगर ब्रेक हो जाता है तो मार्केट इंट्राडे में कंसोलिडेशन फेज में रह सकता है कि मतलब ना नीचे जाएगा ना ऊपर जाएगा, एक रेंज में ट्रेड करता रह सकता है। नेक्स्ट जो बिल्कुल इसका लोएस्ट प्राइस है, मतलब 28,850 के अराउंड, वो प्राइस ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है, उसे हम नहीं लिख लिखते। नेक्स्ट 28,400, ये वो प्राइस है जहाँ पर मार्केट को थोड़ा सा सपोर्ट मिल सकता है। नेक्स्ट 27,520, ये प्राइस भी ब्रेक हो गया तो मार्केट एक रिवर्सल जोन में चला जाएगा, फिर मार्केट का वापस टर्न करना ऊपर की साइड में बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। नेक्स्ट 26,400, ये लास्ट है, इस प्राइस को भी ब्रेक करता है तो आ, नीचे में हमें 22,000 तक के लेवल लेवल वापस देखने को मिल सकते हैं। तो ये था मेरा Bank Nifty पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।